साथियों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके बने YouTube channel study for GK में। आज के इस लेक्चर में जैसे कि आप सभी लोग देख पा रहे होंगे, पर्यावरण की श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए आज बात करेंगे एक विशेष टॉपिक पर, मानव जनित आपदा जो होती हैं, इससे बनने वाले तमाम प्रश्नों की चर्चा करेंगे जो एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन है। तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, वीडियो आपको हेल्पफुल लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए बात कर लेते हैं, सबसे पहले डालते हैं, देखते हैं पहले इसकी डेफिनेशन क्या होती है मानव जनित की। ओके, तो सबसे पहले देखिएगा, ऐसी आपदाएं जो मानव जनित कारणों से उत्पन्न होती हैं और बहुत अधिक मात्रा में जान माल की हानि पहुंचाती हैं, मानव जनित आपदाएं कहलाती हैं। सिंपल डेफिनेशन आप लोग याद रखिएगा। अब किस प्रकार की आपदाएं हो सकती हैं वो इस पर देखिएगा, ये प्रकार कुछ दिए गए हैं, आप लोग याद रखिएगा। परमाणु युद्ध, परमाणु दुर्घटनाएं, या फिर आपका औद्योगिक दुर्घटनाएं, या फिर आपकी आ, हो सकती हैं हवाई दुर्घटनाएं, या यातायात से संबंधित कोई भी घटनाएं हो सकती हैं। किस प्रकार की घटनाएं आएंगी आपकी मानव जनित आपदाएं कहलाएंगी। ओके, चलिए अब बात कर लेते हैं इससे बनने वाले महत्वपूर्ण प्रश्न पर। देखिए दोस्तों, ये एम पी टेट की स्पेशल सीरीज चलाई जा रही है और जो लोग चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। ओके, चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की। आपसे ये पूछा जा रहा है कि मानव जनित आपदाएं किन कारणों से होती हैं। तो मानव जनित जो आपदा होती है वो कारण पूछा जा रहा है दोस्तों। तो ये देखिएगा, ऑप्शन आपके सामने निकल कर आ रहे हैं, ऑप्शन टिक करिएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, मानव निर्मित कारणों से। ओके, मानव निर्मित कारणों से ही ये आपदाएँ आती हैं। सेकेंड क्वेश्चन आपसे ये पूछा जा रहा है दोस्तों, इतिहास में पहली बार परमाणु दुर्घटना कब हुई थी? सिंपल है और इम्पोर्टेंट भी है, आप लोग याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों, 6 अगस्त 1945, यानी बोल सकते हैं 6 अगस्त 1945 को परमाणु दुर्घटना हुई थी पहली बार। ओके, विशेष चर्चा नहीं करेंगे कि इसकी तमाम प्रश्न लिए गए हैं इससे। देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हिरोशिमा पर गिराया गया बम का नाम क्या था? सिंपल पूछा जा रहा है कि हिरोशिमा में जब पहली बार जो बम गिराया गया था तो उसका नाम क्या था? लिटिल बॉय नाम था, उस बम का नाम क्या था? Little boy. चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट। देखिएगा क्वेश्चन नंबर फोर आपसे ये पूछा जा रहा है, हिरोशिमा तथा नागासाकी किस देश के दो नगर हैं जिन पर परमाणु बम गिराया गया था? तो ये कहाँ के नगर हैं दोस्तों, कहाँ के शहर हैं? ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जापान के शहर हैं हिरोशिमा और नागासाकी। ओके, चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट। देखिए ये पूछा जा रहा है आपसे, फैटमैन नामक परमाणु बम, फैटमैन नामक परमाणु बम अब जापान के किस शहर में गिराया गया था? तो आप याद रखिएगा, ये आपके ऑप्शन सामने निकल के आते हैं। इसका ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, नागासाकी पर। कहाँ पर? नागासाकी पर द्वितीय जो बम गिराया गया था फैटमैन करके, वो नागासाकी में गिराया गया था। अब देखिए, ये देखिए आपका इंपॉर्टेंट है, पूछा गया क्वेश्चन है, आप याद रखिएगा, चेरनोबिल परमाणु दुर्घटना किस देश में हुई थी? तो याद रखिएगा ये यूक्रेन, यूक्रेन जो देश है, ये कंट्रीज है जहाँ पर चेरनोबिल परमाणु दुर्घटना हुई थी। ओके, चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट। अब देखिए नेक्स्ट आपसे ये पूछा जा रहा है दोस्तों, चेरनोबिल परमाणु संयंत्र में विस्फोट कब हुआ था? ये विस्फोट पूछा जा रहा है आपसे, कहाँ पर की गई हुई थी ये घटना? यूक्रेन पर, लेकिन कब हुई थी ये ये भी आप लोग के लिए रखिएगा, 26 अप्रैल नाइन उन्नीस सौ छियासी को, 26 अप्रैल उन्नीस सौ छियासी को चेरनोबिल परमाणु संयंत्र से विस्फोट हुआ था। तो आप सिंपल याद रखिएगा। ओके, चलिए अब बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर एट की। तो क्वेश्चन नंबर एट आप देखिएगा, भोपाल गैस त्रासदी। यहाँ से क्वेश्चन बनने की ज़्यादा ज़्यादा संभावना होती है दोस्तों। भोपाल गैस त्रासदी से हमेशा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आप लोग थोड़ा ध्यान दीजिएगा इस पर। भोपाल गैस त्रासदी किस ए, किस गैस के कारण हुई थी? तो आप याद रखिएगा, सिंपल ये पूछा जाता है, हर एग्जाम में पूछा जाता है ये क्वेश्चन। याद रखिएगा मिथाइल आइसोसाइनेट, शॉर्ट में अगर बात की जाए तो एम आई सी मिक। हाँ, याद रखिएगा ये गैस रिसाव हुई थी जिसकी वजह से ये बहुत बड़ी त्रासदी हुई थी विश्व लेवल में। ओके, चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट। भोपाल गैस त्रासदी किस वर्ष आयोजित हुई थी? दोस्तों आप याद रखिएगा भोपाल गैस त्रासदी कब हुई थी, तो आप याद रखिएगा पूरा अगर बात करिएगा, ये अगर फुल अगर ये बात की जाए तो दो या तीन दिसंबर, दो या तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को क्या हुई थी, भोपाल गैस त्रासदी घटित की घटित हुई थी। तो आप याद रखिएगा, है ना, वर्ष विशेष रूप से याद रखिएगा दो या तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी। ओके, चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन। आपसे पूछा जा रहा है कि किसी वस्तु के जलने की घटना को क्या कहते हैं दोस्तों? सिंपल है, किसी वस्तु के जलने की घटना को क्या कहते हैं? आग। आग का लगना क्या कहलाता है? आग का लगना। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट रहेगा। ओके, चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट देखिएगा, मानवकृत आपदा प्रबंधन में शामिल प्रमुख घटक निम्न में से कौन है? ये ऑप्शन आपको दिए गए हैं, इन ऑप्शनों में आपको सेलेक्ट करना है। देखिए सिंपल पूछा जा रहा है कि मानवकृत आपदा प्रबंधन में शामिल प्रमुख घटक निम्न में से कौन सा है? तो देखिएगा मानवकृत आपदा प्रबंधन, सबसे पहले प्रबंधन में अगर बात की जाए तो तैयारी भी करनी होती है, इसके अलावा प्रतिक्रिया एवं पुनः प्राप्ति। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ओके, ये सभी। नेक्स्ट बात करेंगे, फुकुशिमा परमाणु आपदा किस देश में घटित हुई थी? याद रखिएगा ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। याद रखिएगा जापान में। कहाँ पर घटित हुई थी फुकुशिमा परमाणु आपदा? किस देश में घटित हुई थी? जापान में। राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट देखिएगा, फुकुशिमा परमाणु संयंत्र में परमाणु दुर्घटना कब हुई थी? स्थान तो हमने देख लिया, लेकिन कब घटित हुई थी घटना? तो आप याद रखिए ग्यारह मार्च दो हज़ार इक्कीस को, ग्यारह मार्च दो हज़ार इक्कीस को ये फुकुशिमा परमाणु संयंत्र में परमाणु दुर्घटना हुई थी, तो आप याद रखिएगा। चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट। फुकुशिमा परमाणु संयंत्र में परमाणु दुर्घटना के पीछे किसका हाथ था? ये भी पूछा जा सकता है दोस्तों। सिंपली आप याद रखिएगा, इस सुनामी लहरों की वजह से ये घटना हो चुकी थी। कहाँ पर? परमाणु संयंत्र बन रहा था उस समय, और ये सुनामी लहरों या तटीय के किनारों आप सोच किसी समुद्र के तटीय इलाके पर एक घटना घटी थी। तो आप याद रखिएगा जो फुकुशिमा परमाणु संयंत्र है, परमाणु दुर्घटना के पीछे किसका हाथ था? तो सुनामी लहरों का था। जो सुनामी आती है समुद्र में उनका हाथ था। तो आप याद रखिएगा विशेष रूप से सुनामी लहरों का विशेष रूप से योगदान था। ओके, चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट।
देखिए क्वेश्चन लास्ट है इस वीडियो का, और हवाई दुर्घटना का प्रमुख कारण क्या होता है? ये हवाई दुर्घटना से संबंधित जितनी भी दुर्घटनाएं होती हैं आप याद रखिए, यातायात से संबंधित किस प्रकार की दुर्घटनाएं होती हैं आपकी, आप या ये बोल सकते हैं मानव जनित आपदाएं होती हैं। तो आप याद रखिएगा, यही क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, तो आप याद रखिएगा ये सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तकनीकी खराबी की वजह से हो सकता है ये दुर्घटना, और इसके अलावा मौसम का प्रभाव भी हो सकता है, मौसम संबंधी, जैसे कि अभी पिछले दिनों क्या हुआ था, आपका बिपिन रावत जी का जो विमान था क्रैश हो चुका था, इस प्रकार से हाईजैकिंग भी होती है। तो इस प्रकार से ऑप्शन सभी सही होंगी, ऑप्शन और डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ओके, और देखिए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट रखे हुए गए हैं इस वीडियो में, तो देखिएगा आप लोगों के काम के लिए ये चीज़ें। देखिए डेंगू होने का कारण क्या होता है, ये वायरस होता है डेंगू, आप याद रखिएगा, और जिसे हड्डी तोड़ बुखार भी कहते हैं, तो आप याद रखिए विशेष रूप से पूछे जाते हैं एग्जाम में, वन लाइनर फैक्ट है। देखिए दूसरा क्या पूछा जा रहा है आपसे, एड्स रोग के प्रसार का क्या कारण है? तो एड्स समागम और रक्त की वजह से फैलता है, तो आप याद रखिएगा रक्त के संचरण से। और इसके अलावा बात कर लेते हैं हम नेक्स्ट, देखिएगा मेड काउ रोग, आप याद रखिएगा मेड काउ रोग कहाँ पर किससे होता है, तो आप याद रखिए पशुओं से होता है। मेड काउ जो रोग होता है वो पशुओं से होता है, इंपॉर्टेंट है, आप याद रखिएगा। चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट। देखिए मेड काउ रोग पहली बार किस देश में फैला हुआ था, तो याद रखिए विशेष रूप से ये आपका फैला था यूके में। कहाँ पर फैला था? यूके। विशेष रूप से ये भी पॉइंट याद रखिएगा, मेड काउ रोग किस बस अस्तित्व में आया था, तो याद रखिएगा 1986 में। कब आया था? 1986 में। ओके दोस्तों, वीडियो ये कंप्लीट होता है और वीडियो आपको हेल्पफुल लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑन करिए, जिससे हमारे आने वाले सभी वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। ओके, मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।